जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है सभी साथियों का आपके अपने फेवरेट एजुकेशन चैनल पर। सभी मेरे खाकी वर्दी के दीवाने क्लास में लाइव जुड़ जाएं, बहुत ही शानदार क्लास होने वाली है। अपना टेलीग्राम ग्रुप भी है, उसमें भी आप जुड़ सकते हैं। Study Exam Academy, सत्ताईस हज़ार से भी ज़्यादा विद्यार्थी इसमें जुड़े हुए हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। पहला प्रश्न आपके सामने आ चुका है। इससे पहले बता दूं, बहुत सारे मेरे साथी बोलते हैं कि सर हमें थ्योरी पढ़ना है, जीके की थ्योरी पढ़ना है, जैसे हिस्ट्री, ज्योग्राफी, कंप्यूटर की, तो हमारी जो वेबसाइट है उसके ऊपर आपको बिल्कुल निःशुल्क पूरी की पूरी चैप्टर वाइज थ्योरी मिल जाएगी। लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहां से आपको हमारे पूरे के पूरे नोट्स मिल जाएंगे, वहां से आप शानदार तरीके से घर बैठे पढ़ सकते हैं। पहला प्रश्न देखें, निम्न में से कौन सा फल राजस्थान में मुख्यतः सिरोही जिले द्वारा उत्पादित किया जाता है? अनार, चीकू, माल्टा या आम। सिरोही जिले द्वारा उत्पादित किया जाने वाला जो मुख्य फल है वो आपका चीकू है। कौन सा है? चीकू। भी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। जो भी साथी बता रहे हैं सभी का राइट है। सेकंड प्रश्न है कि पशु अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? कोडमदेसर स्थित है। जयपुर, जैसलमेर, बीकानेर या टोंक। पशु अनुसंधान केंद्र कोडमदेसर बीकानेर में है। कहाँ पर है? बीकानेर में। सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल कोडमदेसर पशु अनुसंधान केंद्र में साहिवाल और कांकरेज, कौन कौन सी नस, नस्ल? साहिवाल और कांकरेज गोवंश संरक्षण पर अभी कार्य किया जा रहा है। बिल्कुल सभी साथी लाइव जुड़ चुके हैं, सभी का स्वागत है। एक बार क्लास को लाइक जरूर कर दे। माही बाजार सागर बांध निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? भीलवाड़ा, बांसवाड़ा, कोटा या जालोर। माही बजाज सागर बांध आपका कहां पर है? बांसवाड़ा जिले में है। बांसवाड़ा जिले में किस नदी पर बना हुआ है? तो ये माही नदी पर है। ये राज्य का सबसे लंबा बांध है, ध्यान रखना, माही बजाज सागर बांध। यदि आपको नदियों की पूरी की पूरी थ्योरी पढ़नी है तो अपनी वेबसाइट पर जाकर आप पढ़ सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दिया हुआ है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, सबला लोहरिया खनन क्षेत्र निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? भीलवाड़ा, दौसा, बाड़मेर या डूंगरपुर। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डूंगरपुर। जो भी साथी डी बता रहे हैं उन सभी का राइट आंसर होगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। राजस्थान के किस संस्थान में इसरो अहमदाबाद ने 17 जून 2016 को मरुस्थलीकरण एवं भूमि रक्षण एटलस का विमोचन किया? किसके द्वारा किया गया? तो ये आपका बिल्कुल आफ्रिका के द्वारा किया गया। बी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, मैं जल्दी करवा रहा हूं क्योंकि बिल्कुल इजी प्रश्न है। खेजड़ी वृक्ष राजस्थान के किस लोक देवता का प्रतीक है?
गोगा जी, पाबू जी, तेजा जी या रामदेव जी? बहुत ही अच्छा प्रश्न पूछा गया है, ये प्रश्न कई बार एग्जाम में आ भी चुका है, बिल्कुल इजी प्रश्न है। राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर गोगा जी। गोगा जी का जो थान होता है, जो देवरा होता है, मंदिर होता है, उसे हम गोगा थान बोलते हैं और ये खेजड़ी के वृक्ष के नीचे बनाया जाता है। विजयादशमी को खेजड़ी की पूजा भी की जाती है। गोगा मेड़ी हनुमानगढ़ को धुरमेड़ी भी कहते हैं। गोगा मेड़ी का जो मंदिर है वो मकबरा शैली में बना हुआ है। गोगा जी का मंदिर है गोगा मेड़ी हनुमानगढ़ में, जो मकबरा शैली में बना हुआ है, जिस पर बिस्मिल्लाह लिखा हुआ है। इन्होंने महमूद गजनवी के साथ युद्ध किया और महमूद गजनवी ने इनकी युद्ध कौशल को देखकर गोगा जी को जहार पीर की उपाधि दी। गोगा जी अपने मौसेरे भाई सूरजी और अर्जन से गायों की रक्षा करते हुए वीर गति को प्राप्त हुए थे। गोरक्षक भी इन्हें माना जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं। मेरे सभी खाकी वर्दी के दीवाने क्लास में लाइव जुड़ चुके हैं। किस राजपूत चित्रकला शैली में नारियों और रानियों को शिकार करते हुए चित्रित किया गया है? आहा, नारियां और रानियां यहाँ पर क्या कर रही है? शिकार कर रही है। किस चित्र शैली में? जयपुर शैली, उदयपुर शैली, कोटा शैली या बीकानेर शैली? राइट आंसर तुक्के के साथ आना चाहिए, कोटा शैली। क्या हो जाएगा? कोटा शैली बूंदी और मुगल शैली से प्रभावित शैली है। कोटा बूंदी जो शैली है ये आपकी मुगल शैली से प्रभावित है। इस शैली में स्त्रियों को शिकार करते हुए दर्शाया गया है। इस शैली में नायिका का चित्रण आहार योजना के रूप में हुआ है। डालू और नूर मोहम्मद यहाँ के प्रसिद्ध चितेरे हुए हैं, चित्रकार हुए हैं। कौन कौन हुए हैं? डालू और नूर मोहम्मद। अगला प्रश्न देखते हैं। स्थान जहां पर कालीबाई शहीद हुई वह है रास्तापाल, सागवाड़ा, खड़दाई या खेरवाड़ा। कालीबाई एक भील बालिका थी, अपने गुरु अपने शिक्षक की रक्षा करते हुए बेचारी शहीद हो गई थी। कब हुई थी? जून उन्नीस सौ सैंतालीस में। कहां पर? रास्तापाल में। एक नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। रास्तापाल में कालीबाई अपने शिक्षक नानाबाई खाट सेंधाबाई को पुलिस जाति से बचाने के चक्कर में बेचारी शहीद हो गई थी। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है। तिलवाड़ा पशु मेला किस लोक देवता की स्मृति में आयोजित किया जाता है? बाबूजी, रामदेव जी, तेजाजी या मल्लीनाथ जी? तिलवाड़ा पशु मेला राइट आंसर डी हो जाएगा, मल्लीनाथ जी। मल्लीनाथ जी मेवानगर के शासक थे। बाड़मेर में लूणी नदी के किनारे तिलवाड़ा में इनका मुख्य मंदिर बना हुआ है। यहीं पर इनकी स्मृति में पशु मेले का आयोजन होता है। नदी पूछे तो कौन सी नदी के किनारे है? लूणी नदी है। लूणी नदी के बारे में मैंने पूरी डिटेल से डाल रखा है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाकर देख सकते हैं। अगला प्रश्न है कि हमीर रासो का लेखक कौन है? जोधराज, चंद्रशेखर, नयन चंद्र सूरी या चंद बरदाई? हमीर रासो का लेखक राइट आंसर एक नंबर हो जाएगा जोधराज। हमीर रासो ग्रंथ की रचना जोधराज के द्वारा की गई। ये ग्रंथ रणथंभौर के चौहान राजाओं की जानकारी हमें प्रदान करता है, ये चीज भी आप ध्यान रखना। अगला प्रश्न देखते हैं, कुंभ श्याम मंदिर किस किले में स्थित है? चित्तौड़गढ़, आमेर का किला, कुंभलगढ़ का किला या अचलगढ़ का? कुछ विद्यार्थी पूछते हैं कि सर आपकी क्लास का टाइम क्या रहता है, तो क्लास शाम को डेली आठ बजे होती है। सर्दी गर्मी बरस बारिश कुछ भी हो, लेकिन शाम को आठ बजे आपकी क्लास होती है। आप टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाएं, वहां पर आपको इसका लिंक मिल जाएगा क्लास का। कुंभ श्याम मंदिर किस किले में है? चित्तौड़गढ़ के किले में है। एक नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, कामड़िया पंथ की स्थापना किसने की? रामदेव जी तंवर, कल्लाजी राठौड़, पाबूजी राठौड़, गोगा जी चौहान। कामड़िया पंथ की स्थापना रामदेव जी के द्वारा की गई। ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। रामदेव जी मारवाड़ के पांच पीरों में शामिल है। इनका मुख्य मंदिर रामदेवरा जैसलमेर में है। इनके गुरु का नाम बालीनाथ या बालकनाथ था। क्या नाम था गुरु का नाम? बालीनाथ या बालकनाथ। इन्होंने चौबीस बाणिया नामक ग्रंथ की रचना की थी। एकमात्र ऐसे पीर है, ऐसे लोक देवता है जो कवि भी थे, वो रामदेव जी है और इन्होंने कामड़िया पंथ स्थापित किया था। बहुत ही बढ़िया। अगला प्रश्न देखते हैं, गोविंद गिरी ने किस स्थान या गोविंद गिरी ने किस सभा की स्थापना की? धर्म सभा, भील सभा, राजसभा या संप सभा? राइट आंसर हो जाएगा संप सभा। डी आपका करेक्ट आंसर हो जाए। गोविंद गिरी ने भीलू में जितनी भी बुराइयां थी, कुप्रथाएं थी, उनको हटाने के लिए एक आंदोलन चलाया, भगत आंदोलन। और अठारह में, कब? अठारह में संप सभा की स्थापना की। संप राजस्थानी भाषा का शब्द है। संप, ये संप जो शब्द है ये राजस्थानी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है प्रेम, एकता और भाईचारा। बहुत सारे दोस्त पूछते हैं क्लास में, ऑफलाइन क्लास में कि गुरुजी ये संप क्या होता है? संप का अर्थ होता है प्रेम, एकता, भाईचारा। और ऐसी उन्होंने एक सभा की स्थापना की थी भीलू में। अगला प्रश्न है, राठी प्रजाति कौन सी दो गायों की संकर प्रजाति है? सिंधी मालवी, सिंधी साहिवाल, साहिवाल मालवी, मालवी और नागौरी। राइट आंसर हो जाएगा दो नंबर, सिंधी और साहिवाल। बी इज आपका करेक्ट आंसर। राठी प्रजाति की गाय सर्वाधिक दूध देती है, ध्यान रखना। राठी गाय सर्वाधिक दूध देती है, इसलिए इसे राजस्थान की कामधेनु भी कहा जाता है। राजस्थान की कामधेनु क्या बोलते हैं इसे? राजस्थान की कामधेनु बोलते हैं राठी गाय को। यह सिंधी व साहिवाल गायों की संकर प्रजाति है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित जिलों में से किस जिले में अधिकतम वर्षा होती है? जोधपुर, अजमेर, बीकानेर या सीकर?
तो इन जिलों में यदि हम बात करें तो वैसे ही आपको पता है जोधपुर में, बीकानेर, ये तो इधर मरुस्थलीय क्षेत्र आ गया, सीकर वगैरह, तो इधर बहुत ही बारिश कम होती है, लेकिन अजमेर में इनकी तुलना में ज़्यादा बारिश होती है। तो बी आपका राइट आंसर होगा। इस प्रकार का प्रश्न भी एग्जाम में पूछा जाता है, ध्यान रखना। अगला प्रश्न देखते हैं, राजस्थान का क्षेत्रफल कितना है? बहुत ही इजी प्रश्न पूछा गया है, ध्यान रखना। वर्ग किलोमीटर में पूछा गया है, यदि वर्ग मील में पूछे तो भी आपको ध्यान रखना है। तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर सी आपका राइट हो जाएगा। राजस्थान का क्षेत्रफल है। हाँ, भारत का सबसे बड़ा राज्य है राजस्थान क्षेत्रफल की दृष्टि से। और राजस्थान देश का कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है राजस्थान में? दस पॉइंट चार एक प्रतिशत है। यह प्रश्न कई बार एग्जाम में आ चुका है, दस पॉइंट चार एक प्रतिशत। अगला प्रश्न देखते हैं, राजस्थान के कौन से शासक को विद्वानों ने हिंदू पद कहा है? कुंभा, राणा सांगा, नागभट्ट द्वितीय या अर्णोराज। इसके बारे में मैंने आज ही अपनी वेबसाइट पर पूरी की पूरी यहाँ पर पोस्ट डाली हुई है, पूरी थ्योरी डाली हुई है इस शासक के बारे में, राणा कुंभा के बारे में और राणा सांगा के बारे में। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहां से आप पढ़ लेना बहुत ही शानदार तरीके से। कौन से शासकों को विद्वानों ने हिंदू पद कहा है? तो राणा सांगा को। किसने कहा है? राणा सांगा। राणा सांगा के पिता का नाम रायमल था और माता का नाम श्रृंगार देवी था। महाराणा सांगा को हिंदूपत और सैनिकों का भग्नावेश के नाम से जाना जाता है। हिंदूपत इसे कहा है, सैनिकों का भग्नावेश कहा जाता है। कहा जाता है कि राणा सांगा के शरीर पर अस्सी घाव थे, इसलिए इसे सैनिकों का भग्ना अवशेष भी कहा जाता है। बिल्कुल, एक आंख का राजा इसे कहा जाता है। इसकी छतरी मांडलगढ़ भीलवाड़ा में बनी हुई है राणा सांगा की। राणा सांगा ने खानवा का युद्ध किया था पंद्रह सौ सत्ताईस में मुगल शासक बाबर के साथ में। बहुत ही बढ़िया, एक वीर योद्धाओं का योद्धा था राणा सांगा। कुंभा भी कम नहीं थे। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन सा पर्यटक स्थल कोटा जिले में स्थित नहीं है? मुकुंदरा हिल राष्ट्रीय उद्यान, किशोर सागर, नवल सागर या कोटा बैराज। करेक्ट आंसर अब देखते हैं, देखिए किसका आता है, अब पता चलेगा भाई। जो विद्यार्थी सी बता रहे हैं नवल सागर उनका राइट है। तो मुझे ये बताओ नवल सागर कहाँ पर है? नवल सागर बूंदी में कहाँ पर है? बूंदी में है, कोटा में नहीं है। तो यहाँ पर गलत दिया हुआ है, बाकी सारे के सारे कहाँ पर है? कोटा जिले में है। अगला प्रश्न देखते हैं, साधु सीताराम राजस्थान के किस किसान आंदोलन से जुड़े हुए हैं? बिजोलिया, बेंगू, शेखावाटी या नीमूचना। साधु सीताराम का संबंध है आपका बिजोलिया किसान आंदोलन से। बिजोलिया का प्राचीन नाम क्या है?
विजयापल्ली ये भीलवाड़ा के ऊपरमाल पठारी क्षेत्र में स्थित है। इस रियासत की स्थापना अशोक परमार के द्वारा की गई। बिजोलिया किसान आंदोलन चौवालीस वर्षों तक चला था। कितने वर्षों तक चला था? 44, जो कि सर्वाधिक अवधि तक चलने वाला भारत का अहिंसात्मक आंदोलन था। इस आंदोलन की शुरुआती नेतृत्व किया था साधु सीताराम दास ने। बाद में विजय सिंह पथिक, माणिक्यलाल वर्मा, जमनालाल बजाज और हरिभाऊ उपाध्याय जैसे नेताओं ने कमान संभाली थी। बहुत ही शानदार मेरे खाकी वर्दी के दीवानू। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है। निम्नलिखित में से कौन कोटा में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेता था? कुशल सिंह, नंद किशोर, जयदयाल, नबी शेर खान। राइट आंसर हो जाएगा जयदयाल। यह प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। अठारह सौ सत्तावन के कोटा में जो विद्रोह हुआ था, अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी, राजस्थान में सबसे महत्वपूर्ण केंद्र बना था कोटा। कोटा में 15 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को जयदयाल और मेहराब खान ने इसका कमान संभाली थी। जयदयाल और इसके साथ में थे मेहराब खान। विद्रोहियों ने महारावल को नजरबंद कर दिया और पॉलिटिकल एजेंट, पॉलिटिकल एजेंट कौन था कोटा का? मेजर बर्टन था। कौन था? मेजर बर्टन। इस मेजर बर्टन और डॉक्टर कोटम की हत्या कर दी। रॉबर्टसन के नेतृत्व में बाद में अंग्रेजों ने सेना भेजी और यहाँ पर कोटा को विद्रोहियों से मुक्त करवाया। यहाँ पर अंग्रेजों की सहायता के लिए करौली के शासक मदनपाल ने भी सेना भेजी थी। यह प्रश्न भी पूछा जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं। तेरे ताली नृत्य किस लोक देवता की भक्ति में किया जाता है? तेरे ताली नृत्य ये किया जाता है रामदेव जी। डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। पीरों के पीर रामा सपीर। बहुत ही शानदार। मक्का मदीना से पांच पीर आए थे, उन्होंने रामदेव जी के चमत्कार देखे तो कहा कि रामा हम तो पीर है, हम तो पीरों के पीर हो। रामदेव जी का जन्म हुआ था उडू काश्मीर बाड़मेर जिले में। ध्यान रखना, रामदेव जी का जन्म कहाँ पर हुआ था? बाड़मेर जिले में हुआ था, लेकिन इनका प्रसिद्ध मंदिर रामदेवरा जैसलमेर जिले में है। तेरे ताली नृत्य, यहाँ बात करें हम तेरे ताली नृत्य जहाँ पर तेरह मंजीरे बांधे जाते हैं। इस नृत्य का जन्म हुआ था पाली जिले में, पादरला पाली में हुआ था। यह नृत्य तेरह मंजीरों के साथ में किया जाता है। यह नृत्य बाबा रामदेव के मेले में कामड़ जाति की महिलाओं के द्वारा किया जाता है। कौन करती है ये ये नृत्य? कामड़ जाति की महिलाएं इस नृत्य को करती है तेरे मंजीरे बांधकर। बहुत ही शानदार। अगला प्रश्न देखते हैं। हल्दी घाटी के युद्ध के पश्चात महाराणा प्रताप ने मुगलों के विरुद्ध कहां से प्रतिरोध जारी रखा? कुंभलगढ़, चावंड, देवगढ़ या गोगुंदा? हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? कब हुआ था? 18 जून पंद्रह सौ छिहत्तर को हुआ था। कहीं पर आपको 21 जून भी मिलेगी डेट, तो दोनों में से 18 जून राइट होगी। यदि 18 जून ऑप्शन में नहीं है तो आपकी 21 जून सही होगा। महाराणा प्रताप और मुगल शासक अकबर की सेना के बीच में हुआ था। राइट आंसर क्या हो जाएगा? चावंड।
क्या हो जाएगा? चावंड। महाराणा प्रताप ने हल्दी घाटी युद्ध के बाद में, हल्दी घाटी के युद्ध में ना तो अकबर की विजय हुई न महाराणा प्रताप की, और इस युद्ध के बाद में मुगलों के विरुद्ध प्रतिशोध चावंड से महाराणा प्रताप ने अपनी चावंड राजधानी बनाई और यहाँ से दुश्मनों को धूल में मिलाते रहे। और ध्यान रखना, इस चावंड को मेवाड़ की संकटकालीन राजधानी भी कहा जाता है। एग्जाम में कई बार पूछा गया है मेवाड़ की संकटकालीन राजधानी, तो मेवाड़ की संकटकालीन राजधानी चावंड है, ध्यान रखना। अगला प्रश्न देखते हैं, राणा सांगा के उस सहयोगी का नाम बताइए जिसने खानवा युद्ध के नाजुक पड़ाव पर अपना समर्थन वापस ले लिया। सहलदी तंवर, मेदिनी राय, राव गंगा, उदय सिंह। राइट आंसर क्या हो जाएगा? राणा सांगा के उस सहयोगी का नाम बताना है जिसने खानवा का युद्ध हुआ था बाबर और राणा सांगा के बीच में 1527 में। इस युद्ध के नाजुक पड़ाव पर जब युद्ध पास में आ चुका था उस समय अपना समर्थन वापस कर लिया था, वो आपका था सलहदी तंवर। कौन थे? सलहदी तंवर। ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल रायसीना के थे सलोदी तंवर और नागौर के थे खानजदा। इन्होंने युद्ध के अंतिम दौर में राणा सांगा का साथ छोड़ दिया था और ये मुगल शासक बाबर से जाकर मिल गए थे। सलहदी तंवर गद्दार था, इसने महाराणा सांगा की सारी की सारी रणनीति, युद्ध नीति अपने दुश्मन को बता दी, जिसका परिणाम यह हुआ कि इस युद्ध से हमें हारना पड़ा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शिलालेख प्रतिहारों का इतिहास बताता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा मंडोर का शिलालेख। मंडोर शिलालेख गुर्जर प्रतिहार शासक बाउक ने अठारह सौ आठ सौ सैंतीस ईस्वी में खुदाया था। कब खुदवाया गया? आठ सौ सैंतीस ईस्वी में बाउक ने खुदवाया। इसे गुर्जर प्रतिहार शासकों की वंशावली तथा शिव विष्णु पूजा के बारे में हमें जानकारी मिलती है। नेक्स्ट अगले प्रश्न की ओर रुख करते हैं बिना देरी किए हुए। सभी वर्दी के दीवाने भावी कांस्टेबल मेरे बब्बर शेर क्लास में एंट्री कर चुके हैं। अगला प्रश्न बहुत ही बढ़िया प्रश्न आ चुका है। जेला, जमेला, पिंपल पन्ना, अंगोटिया शरीर के किस अंग के आभूषण है? कान, गला, हाथ या पैर? जेला, जमेला, पिंपल पन्ना, अंगोटिया ये सब आभूषण कान में पहने जाते हैं। कहाँ पहने जाते हैं? कान में। ये आपका राइट आंसर होगा। बिल्कुल जेला लायो झूमर लायो, बहुत ही बढ़िया आयो आदि रात। अरे ऐसे गीत गाए जाते हैं, ये आपको पता होगा मारवाड़ में। अगला प्रश्न है कि जैत सागर तालाब कहाँ पर स्थित है? उदयपुर, बूंदी, अजमेर या माउंट आबू?
इसका राइट आंसर हो जाएगा बूंदी में। बूंदी जिले में नवलखा झील है। नवलखा झील बूंदी में है। नवल सागर, जैत सागर, गुड्डा, बिल्कुल भीमतल तालाब, ये सभी बूंदी में है। अगला प्रश्न देखते हैं, राजस्थान की प्रथम महिला पायलट कौन थी? कल्पना चावला, प्रतिभा पूनिया, प्रिया शर्मा, नम्रता भट्ट। राजस्थान की प्रथम महिला पायलट थी नम्रता भट्ट। डी आपका राइट आंसर होगा। अगले प्रश्न की ओर रुख करते हैं। किस दुर्ग का सबसे ऊंचा भाग मीरान साहब की दरगाह कहलाता है? राइट आंसर हो जाएगा दो नंबर तारागढ़ दुर्ग अजमेर। तारागढ़ दुर्ग बूंदी में भी है और तारागढ़ दुर्ग अजमेर में भी है। तारागढ़ दुर्ग अजमेर का निर्माण 1113 ईस्वी में अजीपाल चौहान के द्वारा करवाया गया। यह दुर्ग राजस्थान का जिब्राल्टर कहलाता है, एग्जाम में पूछा जाता है। यहाँ पर मीरान साहब की दरगाह स्थित है और इस किले का सबसे ऊंचा ये भाग है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि सिरोही, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, कोटा, बारा राष्ट्रीय राजमार्ग का नया नंबर क्या है? तो इसका नया नंबर हो चुका है आपका वर्तमान N H twenty seven, N H सत्ताईस। ये राज्य के सात जिलों से गुजरता है, सिरोही, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, कोटा, बारा। ये एन एच स्वर्णिम चतुर्भुज योजना व पूर्व पश्चिम कॉरिडोर में शामिल है। अगला प्रश्न देखते हैं, राजस्थान के कौन से जिलों में नर्मदा घाटी परियोजना से जल प्राप्त होता है? सिरोही जालोर, जालोर बाड़मेर, पाली जालोर, बाड़मेर और पाली। राइट आंसर दो नंबर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? जालोर और बाड़मेर। नर्मदा घाटी परियोजना की शुरुआत कब हुई थी? 2008 में की गई। इसको सरदार सरोवर बांध से जल प्राप्त होता है। इस परियोजना में राजस्थान के दो जिले जालोर और बाड़मेर को लाभ मिलता है। राजस्थान में इसकी कुल लंबाई 74 किलोमीटर है। अगला प्रश्न देखते हैं, गांधी सागर बांध की ऊंचाई कितनी है? बासठ मीटर, तिरसठ, नाइन्टी टू या नाइन्टी थ्री। राइट आंसर हो जाएगा आपका एक नंबर सिक्सटी टू, बासठ मीटर। गांधी सागर बांध चंबल नदी पर मध्य प्रदेश में बनाया गया है, जिसकी ऊंचाई बासठ मीटर है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी बकरी की नस्ल है? मालवी, मारवाड़ी, गिर या पुंगल? राइट आंसर हो जाएगा बकरी की नस्ल है मारवाड़ी। राजस्थान में शेखावाटी, जखराना, मारवाड़ी, लोही, सिरोही, बर्बरी, जमुनापुरी, परबतसर नस्ल की बकरियां पाई जाती है। मारवाड़ नस्ल की बकरी राजस्थान में सर्वाधिक पाई जाती है। ये राजस्थान की सबसे पुरानी नस्ल भी है। बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। मारवाड़ में सबसे ज्यादा पाई जाती है। अगला प्रश्न आपके सामने है, तीस वर्ष से अधिक समय अवधि की औसत वायुमंडलीय दशाओं को कहा जाता है। मौसम, जलवायु, ऋतु या चक्रवात। राइट आंसर हो जाएगा जलवायु।
तीस वर्ष से अधिक समय की औसत वायुमंडलीय दशाओं को जलवायु कहा जाता है और वायुमंडल की अल्पकाल यानी थोड़े काल की दशा को मौसम कहते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, राजस्थान के कौन से जिले में 2015-16 में मक्का की सर्वाधिक उत्पादकता रही? 2015-16 में कहां पर रहा? तो सर्वाधिक मक्का हुआ आपके अलवर में। कहां पर? अलवर में। डी इज आपका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन सा वन्यजीव अभयारण्य धौलपुर में है? सरिस्का, केसरबाग, सज्जनगढ़ या दर्रा? राइट आंसर हो जाएगा केसरबाग। बी इज आपका राइट आंसर। धौलपुर जिले में है केसरबाग वन्यजीव अभयारण्य। इसके अलावा धौलपुर में आपका है रामसर। कौन सा है? रामसागर वन्यजीव अभयारण्य। अगला प्रश्न देखते हैं, राजस्थान की मोटा पादप प्रजाति किस वास का वर्ग है? तो ये आपका है जलवास। क्या है? जलवास। बी आपका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, केसरबाग वन्यजीव अभयारण्य राजस्थान के निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? अलवर, धौलपुर, अजमेर या दौसा? राइट आंसर हो जाएगा आपका धौलपुर। धौलपुर जिले में केसरबाग वन्यजीव अभयारण्य, रामसागर वन्यजीव अभयारण्य धौलपुर जिले में स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं, हम पहले भी बात कर चुके हैं। अगला है कि थोरन थवेट ने वर्गीकरण के अनुसार निम्न में से कौन सी उष्णकटिबंधीय मरुस्थलीय जलवायु को दर्शाता है? तो आपका डबल है ई ए डी, बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल। अगला प्रश्न देखते हैं, राजस्थान के निम्नलिखित में से किस जिले में काली सिंध चंबल से मिलती है? किस जिले में काली सिंध चंबल से मिलती है? तो ये आपकी मिलती है कोटा में। काली सिंध नदी मध्य प्रदेश के देवास से निकलती है। एमपी मध्य प्रदेश के देवास से आती है काली सिंध नदी और कोटा में नेरो गांव के, कौन से गांव? नेरो गांव के पास में चंबल में आकर मिल जाती है। चंबल की सहायक नदी है। डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऐसा प्रश्न एग्जाम में पुटअप होता है। निम्नलिखित में से राजस्थान की निम्न में से कौन सी नदी यमुना में मिलती है? लूणी, माही, बाणगंगा या साबरमती? क्या गजब का प्रश्न पूछा गया है। राइट आंसर क्या होगा? बाणगंगा। बिल्कुल, यमुना में आपकी चंबल भी मिलती है लेकिन बाणगंगा भी मिलती है, यह भी ध्यान रखना। बाणगंगा नदी का उद्गम होता है, ये कहाँ से निकलती है? बेराट की पहाड़ियों से, जयपुर से निकलती है। इसे अर्जुन की गंगा, रुंडित नदी, क्या कहते हैं? रुंठित नदी, ताल नदी के नाम से भी जाना जाता है। बाणगंगा पहले यमुना की सहायक नदी हुआ करती थी, लेकिन वर्तमान में इसका अंत्य प्रवाह की नदी हो चुकी है, इसका जल उतनी दूर नहीं पहुंच पा रहा है। अगला प्रश्न देखते हैं, वेणेश्वर माही नदी का संगम है।
वेणेश्वर माही नदी वे का संगम है, अनास, एराऊ, सोम या साबरमती। राइट आंसर सोम हो जाएगा। बेणेश्वर धाम कहां पर है? डूंगरपुर जिले में है। किस जिले में है? डूंगरपुर में। डूंगरपुर में स्थित बेणेश्वर धाम में तीन नदियां आकर मिलती है, सोम, माही और जाखम। तीनों नदियां आकर मिलती है, त्रिवेणी संगम बनता है डूंगरपुर में। बेणेश्वर धाम डूंगरपुर में। यहाँ पर माघ पूर्णिमा को एक मेले का आयोजन होता है जिसे आदिवासियों का कुंभ कहा जाता है। बहुत ही बढ़िया। अगला प्रश्न देखते हैं। अरावली की निम्नलिखित में से कौन सी चोटी की ऊंचाई 820 मीटर है? बाबई, खो, रघुनाथगढ़ या हर्षनाथ। राइट आंसर क्या हो जाएगा? 820 मीटर कौन सी चोटी है? तो ये आपकी हर्षनाथ है। कौन सी है? हर्षनाथ। बबई, बबई झुंझुनू में है, इसकी ऊंचाई है 780 मीटर लगभग। खो, खो आपकी जयपुर में है। कहाँ पर है? जयपुर में। इसकी ऊंचाई 920 मीटर है। रघुनाथगढ़ आपकी सीकर में है, इसकी ऊंचाई 1055 मीटर है। तो ये तीनों चोटियां आप ध्यान रखना। बब्बई कहाँ पर है? बब्बई आपकी झुंझुनू में है, खो जयपुर में है, रघुनाथगढ़ सीकर में है। अगला प्रश्न देखते हैं। वसा की मात्रा भैंस की किस नस्ल में सर्वाधिक पाई जाती है? सूरती, मुर्रा, मेहसाणा या भदावरी? राइट आंसर डी हो जाएगा, भदावरी। ये भैंस की नस्ल मूल रूप से उत्तर प्रदेश की है। राजस्थान में धौलपुर, भरतपुर में ये पाई जाती है और सर्वाधिक दूध में इसमें वसा पाई जाती है, ध्यान रखना। निम्न में से कौन सी भैंस की नस्ल नहीं है? मुर्रा, नीली रावी, सूरती या राठी? राइट आंसर हो जाएगा डी, राठी। राठी नस्ल राजस्थान की एक गाय की नस्ल है जो कि सर्वाधिक दूध देती है और इसे राजस्थान की कामधेनु के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं। राजस्थान के किन जिलों में किन्नू का अधिकतम उत्पादन होता है? किन्नू का उत्पादन होता है श्री गंगानगर और हनुमानगढ़ में। तो बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, गंगानगर और हनुमानगढ़। श्री गंगानगर में किन्नू की मंडी भी स्थित है। यदि आपको पूछे कि किन्नू की मंडी कहाँ पर है तो श्री गंगानगर में है। 45% हमने Rajasthan GK के कवर किए लाडलू। आपके कितने परसेंट राइट हुए हैं आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, खुद का आंकलन जरूर करें बहुत ही शानदार तरीके से। बाकी के प्रश्न शायद हम कवर कर चुके हैं ऑलरेडी। मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, उस पर जाकर आप क्लिक करें और वहाँ से आप नोट्स वगैरह पूरी थ्योरी आप ज़रूर पढ़ें एक बार।